पिता, पुत्र और पवित्र आत्मा के नाम पर आमीन। आप सबों को जय यीशु। हम लोग कैथोलिक कलीसिया के चार मुख्य बातों को, स्पेशलिटी को हम सीख करके आ रहे हैं। कल और परसों हम लोगों ने कलीसिया एक है, कलीसिया पवित्र है, इस विषय में मनन चिंतन किया। सन 325 में निसिया में हुए महा जो सम्मेलन है, महासभा है, उसके अंदर एक धर्मसार की रचना की गई। बाइबल के अनुसार, वचन के अनुसार हमारे लिए एक विश्वास मंत्र, धर्म का सार, विश्वास का सार लिखा गया, जिसे हम लोग विश्वास मंत्र या धर्मसार कहते हैं। उसके अंदर कलीसिया के विषय में लिखा है, कलीसिया एक है, कलीसिया पवित्र है, कलीसिया काथलिक है एवं कलीसिया प्रेरित है। हम उस पर ही इन दिनों में मनन चिंतन कर रहे हैं। तो एक और पवित्रता के विषय में हम बीती क्लासों में मनन चिंतन किया। आज कलीसिया क्यों कैथोलिक है, इस पर हम लोग मनन चिंतन करेंगे। कैथोलिक शब्द का अर्थ है यूनिवर्सल। ये कहां से आया है? ईसा मसीह ने मत्ती के सुसमाचार उसके अध्याय 28 वाक्य 19 में अपने शिष्यों से कहा, तुम लोग जाकर सब राष्ट्रों को शिष्य बनाओ और उन्हें पिता, पुत्र, पवित्र आत्मा के नाम पर बपतिस्मा दो। और यही बात मार्कुस के सुसमाचार उसके अध्याय 16 वाक्य 15 में इस प्रकार लिखा है। इसके बाद ईसा ने उनसे कहा, संसार के कोने कोने में जाकर सारी सृष्टि को सुसमाचार सुनाओ। अर्थात प्रभु ईसा मसीह ने अपने प्रेरितों को ये आज्ञा दी कि तुम्हें सारे राष्ट्रों में जाना है, सभी भाषा भाषी वालों को सुसमाचार सुनाना है। इसको ही कैथोलिक कहते हैं। कैथोलिक कलीसिया सभी भाषा वालों के लिए, सभी राष्ट्रों के लिए है, सब मनुष्यों के लिए, सभी संस्कार के लोगों के लिए। ये किसी व्यक्ति विशेषता के लिए नहीं, किसी जगह के लोगों के लिए नहीं, किसी ऐसे कलर वालों के लिए नहीं, किसी ऐसे भाषा वालों के लिए नहीं। इसलिए इस कलीसिया को कैथोलिक कलीसिया कहते हैं। ये कलीसिया सब राष्ट्रों को, राष्ट्रों के लिए, सभी भाषा भाषा वालों के लिए, सबों को वे स्वागत करता है, सबों को ये प्यार करता है, सबों की मुक्ति चाहते हैं, सबों की पवित्रता चाहते हैं। यदि हम लोग आ, कैथोलिक कलीसिया का धर्म शिक्षा ग्रंथ उसके 830 संख्या पढ़ेंगे, कैथोलिक कलीसिया का धर्म शिक्षा ग्रंथ संख्या 830, वहाँ पर यह लिखा हुआ है कि कलीसिया यूनिवर्सल अर्थात विश्वापी विश्वव्यापी कलीसिया है, क्योंकि वे सब भाषा भाषियों को, सब लोगों को, आ, आ, उनके संस्कृति, उनके आ, किस प्रकार का जीवनचर्या, ये कुछ ना देखते हुए सबों को स्वागत करता है और सबों को पवित्र करने का, शुद्ध करने का, मुक्ति दिलाने का कार्य सेवा करता है। तो शिष्य लोगों को मिली हुई उस आदेश, उसका पालन करते हुए ईसा मसीह के मृत्यु के तुरंत बाद शिष्य लोग संसार के कोने कोने में गए। उदाहरण के लिए हमारे भारत देश में उसी समय पर एक शिष्य संत थॉमस पहुँच गया। इसी प्रकार संसार के कोने कोने पर जाकर सुसमाचार का प्रचार किया। इस मुक्ति, सब राष्ट्रों को मुक्ति मिले, पवित्रता मिले, स्वर्ग राज्य मिले, इस कार्य किया है। जैसे हम लोगों ने आ, मनन चिंतन कर चुका है आ, पवित्रता के लिए लोगों को वो प्रभु का दया करुणा का अनुभव मिले। जब प्रभु ईसा मसीह की दया करुणा अपार है, उसका अनुभव लोगों को मिले, तब लोग मसीह के द्वारा मुक्ति प्राप्त करेंगे। उसके लिए ईसा मसीह ने स्वयं किस प्रकार कलीसिया का निर्माण किया, इसको हमें मनन चिंतन करना है। पहले क्लास के अंदर मैंने कहा पेत्रुस के उस चट्टान पर कैसे मसीह ने कलीसिया का निर्माण किया। ये एकदम अचानक एकदम नहीं बनाया है। ईसा मसीह के जो पब्लिक लाइफ में वो धीरे धीरे लोगों को जोड़ते जा रहा था, जोड़ते जा रहा था।
सबसे पहले जरूर यहूदियों में उन्होंने अपना सुसमाचार चुना, सुनाया। इसके बाद गैर यहूदियों के बीच गए और उन लोगों को भी वो शिष्य बनाए। उसके लिए उदाहरण हम लोग ले सकते हैं आ, मत्ती के सुसमाचार में किस प्रकार प्रभु ईसा मसीह ने कलीसिया का निर्माण किया, इसका बहुत ही सुंदर तरीके से मत्ती ने उसका वर्णन किया है। मत्ती के सुसमाचार, मार्कुस और लूकस के सुसमाचार प्रभु ईसा मसीह का एक प्रकार के एक सफर है। गलीलिया में उन्होंने सफर शुरू किया और यात्रा करते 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 वो यरूशलेम पहुंचते हैं, वहां पापों का प्रायश्चित कर क्रूस पर मरते हैं। इसका मतलब है प्रभु ईसा मसीह को वो प्रायश्चित बलि की ओर एक यात्रा था। उस यात्रा करते करते प्रभु ईसा मसीह तीन बार यहां पर हम लोग देखते हैं लोगों से, उनके भीड़ से विदा अलग होते हैं, विड्रॉ करते हैं अपने को। जहां कहीं भी मसीह इस प्रकार अपने को विड्रॉ किया, इसके बाद प्रभु ने कुछ बड़ा कार्य किया। इसलिए हम लोग जाते हैं मत्ती के सुसमाचार उसके अध्याय चौदह। मेरे विचार में आप लोग बाइबल को भी खोल करके ध्यान से इसको सीखें। मेरे विचार में आप लोग ऐसा एक क्लास इससे पूर्व कभी सुना नहीं होगा। इसलिए बाइबल से ही कोट करते हुए कलीसिया का निर्माण का वो तरीका मैं आपको बता करके दे रहा हूं, इसलिए इसको ध्यान से समझें। मत्ती के सुसमाचार अध्याय चौदह वाक्य तेरह में लिखा हुआ है, ईसा मसीह जब यूहन्ना बपतिस्ता का मृत्यु का खबर उन्हें मिला, उस समय पर लोगों के बीच से वो हट गए और नाव पर चढ़कर एक निर्जन स्थान की ओर वो विदा किया, चल गया। जब लोगों के बीच से जब विड्रॉ किया, इसके बाद सोचना है इसके आगे कुछ बड़ा कार्य वो करने वाला है। अगला हम लोग देखते हैं, वहां पर जहां वो पहुंचा वहां देखा तो बहुत भीड़ आ गई। वहां पर उन्होंने पांच रोटी से पांच हजार पुरुषों का, और मेरे विचार में उससे दुगुनी स्त्री और बच्चे, बहुत बड़ी संख्या में, वो संख्या केवल पुरुषों की संख्या वहां पर लिखा है, वो पांच हजार पुरुष थे। पांच रोटी और दो मछलियों से सबों को तृप्त किया।
और इसके बाद बारह टोकरे भर करके बाकी भी बच गया था। यहाँ इस घटना पर हमें मनन चिंतन करना है। प्रभु ईसा मसीह इस रोटी का चमत्कार जिस प्रांत पर, जिस जगह पर किया, वह यहूदी प्रांत है, यहूदी लोग रहने वाला जगह है। इसका मतलब है प्रभु ईसा मसीह ने ये पला रोटी का चमत्कार यहूदियों के बीच में किया। और उसका एक और उदाहरण है, वाक्य 20 में जो लिखा हुआ है, सबों ने खाया और खाकर तृप्त हो गए और बचे हुए टुकड़ों को बारह टोकरे भर गए। यहां पर हिंदी ट्रांसलेशन में बारह टोकरे भर गया करके लिखा है। जब यूनानी भाषा में इसको लिखा गया, वहां पर यह टोकरे शब्द कोफिनूस शब्द लिखा हुआ है। कोफिनूस शब्द उस टोकरे का नाम है जो यहूदी लोग अपना भोजन लेकर के जाने वाला, रोटी लेके जाने वाला टोकरा, उसका नाम है कोफिनोस। इसका मतलब है ये जो जन समुदाय मसीह के साथ था वो अधिकतर यहूदी सभा था और यहूदियों के बीच में ये चमत्कार करते हुए मसीह ने एक यहूदी रोटी समुदाय को अर्थात यूक्रिस्तीय समुदाय को बनाया। यहूदियों का एक दल, एक कलीसिया उन्होंने वहां पर स्थापित किया। इसके बाद वो फॉलोअर्स बन करके मसीह के पीछे होते हैं। इसके बाद अगला अध्याय में जाते हैं, अध्याय पंद्रह में। अध्याय पंद्रह का वाक्य इक्कीस में हम लोग देखते हैं, ईसा मसीह लोगों से विदा होकर के तीरुस और सिदोन प्रांत में गए। तीरुस और सिदोन प्रांत गैर यहूदी लोग रहने वाला जगह है और वहां पर जो घटना हुआ उसको छोड़ें। उसके बाद आगे हम लोग देखते हैं ईसा मसीह वहां पर सात रोटियों का एक चमत्कार दिखाते हैं। वहां पर सात रोटियों से चार हजार पुरुषों को तृप्ति किया। स्त्रियों का और बच्चों का संख्या नहीं लिखा जाता, इसलिए इसका मतलब यह नहीं है वहां पर स्त्री और बच्चे नहीं है। जितना चार हजार पुरुष था तो आठ हजार, दस हजार बच्चे और स्त्रियां रहे होंगे, उनको गिनती नहीं करता था, इसलिए केवल पुरुषों की संख्या लिखा है। वहां पर हम लोग देखते हैं चार हजार पुरुष वो रोटी खा करके तृप्त हुआ।
और इसको हमें पढ़ने के लिए ये मिलता है, ये रोटी खा करके तृप्त होने के बाद जो बच गया था, वो जो बाकी बचा है, बचे हुए टुकड़ों को वाक्य वाक्य सत्रह के अंदर, सॉरी सैंतीस होगा, या वाक्य सैंतीस के अंदर लिखा हुआ है, तृ बाकी जो तृप्त हुआ, इसके बाद खा करके तृप्त हुआ, इसके बाद बाकी जो टुकड़ों को सात टोकरे भर गया करके। यहां पर ये जो लिखा हुआ सात टोकरे, वो गैर यहूदी लोग रोटी लेकर के जाने वाला आ, स्पाइरिस नाम का आ, जो टोकरा है वो है। यूनानी भाषा में उसको स्पाइरिस कहते हैं। तो वहां पर यहूदी लोग जो रोटी लेकर जाने वाले टोकरे का नाम है आ, आ, कोफिनोस, और गैर यहूदी वाला लोग जो रोटी लेके जाने वाले वो जो टोकरा है उसका नाम है स्पाइरिस। अर्थात ये जो जन, जन समुदाय है वो ये गैर यहूदी लोग हैं। दूसरा बात, इन दोनों जगहों पर प्रभु ईसा मसीह ने रोटी लेकर के जो प्रार्थना पड़ी है इसके विषय में लिखा हुआ है, उसको भी देखना जरूरी है। अध्याय चौदह के अंदर हम लोग पढ़ते हैं, प्रभु ईसा मसीह ने रोटी और मछलियां ली, इसके बाद स्वर्ग की ओर आंखें उठाकर आशीष की प्रार्थना पढ़ी और रोटियां तोड़ करके शिष्यों को दिया। ये जो आशीष की प्रार्थनाएं पढ़ने का रीति यहूदी रीति है, अर्थात यहूदियों को जब रोटी दिया, आशीष की प्रार्थना पढ़ने के बाद दिया करके लिखा है। और गैर यहूदियों के बीच में वहां पर जो रोटियों को लेकर के प्रभु ने क्या किया, वहां पर आ, लिखा हुआ है, वे सात रोटियां और मछलियां लेकर उन्होंने धन्यवाद की प्रार्थना पढ़ी करके। गैर यहूदी लोग रोटी भोजन के पहले प्रभु को धन्यवाद देते हुए प्रार्थना पढ़ते हैं। अर्थात गैर यहूदियों के बीच में प्रभु ने उस धन्यवाद की प्रार्थना पढ़ने के बाद रोटियों को तोड़ा। इसका मतलब है सबसे पहले प्रभु ने यहूदी जन समुदाय को कलीसिया का निर्माण किया, इसके बाद एक गैर यहूदी कलीसिया का निर्माण किया। अब ये गैर यहूदी और यहूदी कलीसिया को अगले अध्याय में हम लोग देखते हैं ईसा मसीह पेत्रुस के अधीन करते हैं, उस कलीसिया के अधीन करते हैं।
इसको देखने के लिए अध्याय सोलह में जाना पड़ेगा। सोलह का वाक्य चार में हम लोग देखते हैं, जन समुदाय को प्रभु ने छोड़ा। इसके बाद प्रभु कैसरिया फिलिप्पी प्रदेश पहुँचते हैं। वहाँ पर पेत्रुस रूबी उस चट्टान के ऊपर कलीसिया बनाऊँगा बोल करके इस गैर यहूदी और यहूदी कलीसिया को पेत्रुस के अधीन दे दिया। इसी को सीखना है। इससे पहले प्रभु ने यहूदी और गैर यहूदी जो कलीसिया का सृष्टि किया था, निर्माण किया था, उस झुंड को पेत्रुस नाम का वो अगुवा के अधीन दे दिया। यूहन्ना के सुसमाचार अध्याय इक्कीस वाक्य पंद्रह, सोलह, सत्रह के अंदर हम लोगों ने मनन चिंतन कर चुका है। ईसा मसीह ने पेत्रुस से कहा, मेरे भेड़ों को चराओ, मेरे मेमनों को चराओ बोल करके इस यहूदी और गैर यहूदी कलीसिया को उनके अधीन देते हैं। अभी वो कलीसिया कैसे रहना है, मत्ती के सुसमाचार अध्याय सोलह के अंदर वाक्य इक्कीस से आगे हम लोग पढ़ते हैं। प्रभु ईसा मसीह ने अपने दुख भोग के विषय में कहा, पहले बार दुख भोग के विषय में पेत्रुस के अधीन जब कलीसिया देने के बाद तुरंत दुख भोग के विषय में कहा। पेत्रुस ने ईसा मसीह को अलग कर के क्या कहते हैं, प्रभु ये आप पर कभी ना बीतेगी, हम बीतने नहीं देंगे ऐसा। तुरंत प्रभु ईसा मसीह उससे कहते हैं, हट जाओ शैतान, तुम मेरे रास्ते पर में बाधा बन रहे हो। अर्थात उस कलीसिया को, पेत्रुस के अधीन रहने वाले उस कलीसिया को अपने जीवन में दुख कष्ट सहन करना पड़ेगा। कलीसिया आपको आराम करने के लिए, चंगाई के लिए नहीं बुला रहा है। कलीसिया का सदस्य मसीह के शरीर का अंग इसलिए बना है, मसीह के साथ आपको भी सहन करना पड़ेगा। प्रतिदिन का क्रूस उठाते हुए मेरे पीछे आने के लिए इसलिए मसीह ने कहा। इस काथलिक कलीसिया, यूनिवर्सल चर्च, सर्वव्यापी जो कलीसिया जो है, वो सहन करने वाला, पीड़ा सहने वाला कलीसिया है। बीती दो हजार वर्षों का इतिहास है जो क्रिश्चियन कम्युनिटी जो सहन कर रहा है और दूसरों को क्षमा दे रहा है, प्यार बांट रहा है, इस प्रकार कोई भी अन्य धर्म के लोग नहीं सहन कर रहा है, नहीं सेवा कर रहा है। उनकी सेवा हँसते हुए मुस्कुराते हुए सेवा देते हैं, लेकिन उनके हृदय में, शरीर में वेदनाएँ, यातनाएँ सहना पड़ता है। हमें मालूम है हमारे भारत देश में भी ईसाइयों पर कितना अत्याचार हो रहा है। उड़ीसा में क्या हुआ, अभी हाल ही में हमारे सिस्टरगणों के ऊपर झांसी में क्या हुआ है, एक दो साल पहले मध्य प्रदेश में क्या हुआ था।
उनके ऊपर प्रताड़ा जाता है, हत्या की जाती है, उनकी सेवा का तिरस्कार करता है। मसीह ने यही कहा है, दुख भोगना है, कष्ट झेलना है, तब इस कलीसिया बढ़ेगा। आदिम कलीसिया रोम में सहने वाला जो रक्त बहाया, उस रक्त के हर एक बूंद के द्वारा हजारों लोग प्रभु में, क्रिस्त में विश्वास किया। अर्थात क्रिस्तीय धर्म का नींव इस प्रकार के शहीदों के रक्त के द्वारा है। हमें निर्णय करना है, इससे एकमात्र पवित्र काथलिक कलीसिया का सदस्य बनकर के हम रहेंगे। मसीह ने जिस कलीसिया को यहूदी गैर यहूदियों को पेत्रुस रूपी उस चट्टान के अधीन किया, उस संत पापा के अधीन रहने वाला कलीसिया में हम प्रभु ईसा मसीह का शरीर का अंग बनकर के पवित्र जीवन जिएंगे। निर्णय कीजिए। पिता, पुत्र और पवित्र आत्मा के नाम पर आमीन। आप सबों को जय यीशु।